सभी भाइयों को हनुमान जयंती की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो कैसे हो आप सब लोग? तो दोस्तों, आज की वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो गाइस, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइबर बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं। तो गाइस, फ़र्स्ट न्यूज़ निकल कर आ रही है, सरदार जी ने रिएक्ट किया था मावी पाजी के कमबैक पे एंड ओवैस के कमबैक पर क्या बोला था आप देखिए।
अब जैसे मवी है, जैसे ओएस है, इन्होंने तो नए प्लेयर्स ढूंढे ना। They started with the new players और इसलिए वो कमबैक थोड़ा सा और ईजी हुआ। बट ये चीज जो बाकी नहीं समझ पा रहे कि न्यू प्लेयर्स के साथ साथ मवी की गन पावर में कितनी इंप्रूवमेंट हुई है, ओएस की गन पावर में कितनी इंप्रूवमेंट हुई है। भाई ओएस डीबीएस यूज कर रहा है, वो बंदा जो स्नाइपर मेटा, जो मिनी मेटा इससे बाहर आया, वो डीबीएस यूज कर रहा है। तो you need to evolve with time कि तुम सेटल डाउन हो पाओ।
तो गाइस, सेकेंड न्यूज़ निकल कर आ रही है, मेजी ने रिप्लाई किया था जी के क्वालिफिकेशन पर क्या बोला था आप देखिए।
कार्निवल के चांसेस मिनिमम है कि वो टॉप 64 में पहुँच पाए। ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के चांसेस मिनिमम है कि वो टॉप 64 के अंदर पहुँच पाए। एक ही रास्ता है टॉप 64 के अंदर पहुँचने के लिए, वह है कि उन्हें टेबल टॉप करना पड़ेगा, यानी कि कम से कम नहीं तो 40 पॉइंट्स उन्हें तीन मैचेस में निकालने पड़ेंगे, चाहे वो कार्निवल है चाहे वो ग्लोबल है, दोनों को 40 पॉइंट निकालने पड़ेंगे तीन मैचेस में।
तो गाइस, थर्ड न्यूज़ निकल कर आ रही है, मेजी ने रिप्लाई किया था BGIS के CUTOFF पर क्या बोला था आप देखिए।
टॉप 16 के लिए मैं, मेरी गणित कहती है कि 78, टॉप 32 के लिए मैं जा रहा हूं 65 के आसपास, टॉप 64 के लिए मैं जा रहा हूं 50 के पास।